इस वीडियो इस अबाउट मैम्मराइजेशन के हम चीजों को कैसे याद रख सकते हैं उसका हमें क्या फाइदा होगा मैम्मराइजेशन करनी भी चाहिए याने बेसिकली मैम्मराइजेशन ओनेसली स्पीकिंग कुछ चीजों में आपको करनी पड़ती है यह नहीं आप कह सकते कि आप बगार मैम्मराइजेशन के चने कुछ चीज़े ऐसी होती हैं जिन्हें हम हार्ड कोर फैक्ट्स को अगर हम याद नहीं करेंगे तो यह नोट गोइंग टू हेल्प यू क्योंकि एल्टीमेटली एक्जाम में हम लोगों ने जो गिवन इंफोर्म और हमें बहुत सरी चीज़ें मिक्स हो जाती हैं सो लोंग टॉप मैमरी में वही चीज रहेगी जो के आप उसको अच्छे से कुंसॉलिडेट करेंगे और उसके लिए डिफरेंट टिक्नीक्स को फोलो करेंगे जहां तक बात है कि मैम्मराइजेशन की क्या चीज़ याद कर तो इसकी टू टाइप से लाइक अगर आप सजीक्टिव पार्ट है तो इसमें कंसेट्र फ्लेरीटी ले और माइन मैप बना ले डाव बी सफिशन अच्छा दूसरी तरफ है अच्छा दूसरी तरफ है अपके पस हाड को फैक्स है और इसको आपने याद रखने फ्लैश का की थी क्या लीडर था उसके इतने लोग थे तो वह आपको याद नहीं रहे लिए तो यह पहली चीज हो गई है मैम्मराइजेशन में यह होता है कि आपने चीजों को अपने ब्रेन को ऐसे ट्रें करना है कि जब आपको चीजों की ज़रत हो आपने उस पर्टिक्लर टाइम म कि इस हमारे पास एक्सेसिव नौलेज है एक्सेसिव इंफॉर्मिशन अवेलेबल है बट आपको प्रूव एस अफैटन बिकास हर चीज हमारे लिए नहीं बनी हमें चीजों को सेग्रीकरेट करना है सेग्मेंट करना है क्या चीज कैसे और क्यू है हमने उसके को लेके चलन हाँ चीज अपने सेट पर सवार नहीं करनी यू हब टो पर्टिकलराइस कोन से चीज मैंने त्यार करनी और कौन से चीज किप करनी है बस उसे पर कंसंट्रेट करें डूंट ओवर इंफिसाइज ओन एनिधिंग आपको कोटेशन यह नहीं कि आप पचास याद करने लिए द चीज करें जो कि आपके लिए लॉंग रर्न में अच्छी प्रूव हो सो जहां तक रही बात की हमने क्या याद करना है क्या नहीं है मैं आपको बता चके हूं अब इसको एक और वे ही होता है सब्जेक्टिव वाइज में आप उसको माइड माप के थ्रू भी याद कर सेथे आपने आपको एक टॉपिक दिया इंटरकल्चर कम्मिनिकेशन का आपने उसके बारे में एक दो आर्टिकल पड़े डूड ओवर्डू एक्सेसिव नॉलज इस फैटल इन यूर केस आपने ओवर्डू नहीं करना हमें जितनी रेलिवन इंफोमेशन जैसे चाहिए बस वो नहीं लिखी i.Dats रूब अब हमने उसका क्या करना है हमने उस इंफोमेशन को देखना है कीवर्श उठाके गूगल में जो मोस इतराटिकल होगा उसको उठाना है उसको हाई-लाइट करना है उसको रीड करने के बाद उसके पोइंटर्स बनाने है डिटेयर नॉट्स बनान आपके आपकी conceptual understanding होगे, अगर कुछ जादा objective है, याद करने वाली चीज़ है, उसका फ्लाश कार्ट में लिखें, अगर कुछ conceptual है, ऐसे ही रहने दे, दो तीन बार पड़ें, रिवाइस करें, तो त्री देज के बाद देखें, और फिर उसके बाद उसको sum up करके, अपने बास mind map की form में लिख लें, यह first stage है, once you are done with the all subject, जो के आपके reviewing के लिए होंगे, तो फिर आपने उनके one pages बना लेने है, one pages आपको बहुत help करेंगे, जब बहुत सारे एक दिन में दो दो तीन-तीन papers होते हैं, आप just exam, the deed exam बले दिन, एक page उठाएं, जो one pages आपके बने होई, इस तर फ्लाश कार्ड में हम उसके कैसे help ले सकते हैं, फ्लाश कार्ड में एक है Quizla टाप, उस आपको आप games की तरह उसमें चीजें फीड करते जाएं, और जब फ्री टाइम हो उसमें गेम की तरह उसको प्ले करें, वो चीजें फिडल भी नहीं करेंगी, आपको cumbersome भी लगेगी, हार्ड इंफर्मेशन याद करना और आपका फ्री टाइम भी मतलब काफी आपके 200 माक्स के और भी हो जाएंगे, और अगर आप 20 को मल्टिप्लाइ भी करें वाल से, तो बहुत सारी जो कि आपके माक्स, हार्ड कोर, फार्ट्स पे, नॉलिज पे बेस करते हैं, एमसी क्यू अगर आप किसी एक चीज में अच्छी हो जाते हैं, तो नाच्रल सी बात है, दूसरी चीज़े भी आपको ये, हैल्फल हो जाती है, अच्छा, इसके इलावा, जो है, बच्चों को ये बहुत होता है, कि मैं एक चीज याद करते हूँ, पिछला भूल जाता है, उसका क्या होई है, देखे, हमें आरजी लग भा रहा है, ठंपररी लग भा रहा हुत है, बार बार पढ़ते है, रिगरेंट होती है, उसके फ voterconce साइन्टिस भी कहते हैं जब किसी चीज के प्रिकेंट से ज़्यादा होती तो नाच्रुली वह हमारे माइं में रिटेन कर जाती और वह लॉंटर मैमरी में चली जाती है सो इस चीज से बिल्कुल टॉबल समनो हमें हम आगे याद करते हैं पिछला भूल जाता है यह हमें लग रहा होता है जादा बात है आप वान और टू सब्जेक्ट करके सब्जेक्ट चेंज करते हैं तो दोबारा उसकी वन पेजर्स या माइंड मैप को रिवाइस कर लें 30 डे को हमें फाइदा दे और बहुत ज़दा नॉलिज को हमने नहीं रखना बहुत ज़दा चीजों को ड्राग नहीं करना ज़दा नहीं पढ़ना दो ती अगर आपके एक चीज पर कंसेप्टियों क्लेरिटी होगी दो तीन आर्टिकल कर लियां आपका हल्पुल हो गया ज़द अटरिग पर से परसर अपना कोर रहती हैं और व Keén जत्स परम्पर सेति काउस मेरा टाइम करती ही तो मुझेता है और है कि आपके एप्त नहीं कहँआ नहीं करती हैं कुछ यहां परडेलिजम एक्सार हैं नहीं करती हम लोगों को चीज़ों को मॉड़ेशन में लेकर चलना और जो चीजे हमारे लिए बेनफिशल हैं अगर हम चीजों को इतने जदा पॉर्टिकिलराइज हो जाएंगे कोमा की हाइफवाइन की और पता नहीं क्या-क्या बच्चे स्टूडेंट पता नहीं क्या-क्या फॉरन जो क्या वियाद करने की कोशिश करते हैं ठीक है आप करें करें जो भी करें मोड्रेशन में करें हर एक चीज को ड्यू पार्ट दें जितना बनता है अननसेसरी उसको ड्राइग नहीं करें आई थिंग डाइट मस्पीया फोर नाओ अगर कोई मजीद आपको क्वेश्टिन होगा तो यू कें लीप कमेंड है झाल सब्सक्राइब।